अस्सलाम वालेकुम। अब हम Q.no.7 सॉल्व करते हैं। ये भी क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरह है। एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर है दोनों इक्वेशन में। तो इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू। यहाँ पर अब एक चीज़ फोकस करें, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट फर्स्ट इक्वेशन में वन है, लेकिन इक्वेशन नंबर टू में एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट टू है। इसी तरह इक्वेशन नंबर वन में वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट फोर है और इक्वेशन नंबर टू में क्या है, माइनस वन है। तो इसका मतलब न एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट सेम है और न वाई स्क्वायर के कोएफिशिएंट सेम है। हम क्या करते हैं कि इनके कोएफिशिएंट्स इक्वल बना देते हैं। अब आपकी मर्जी है एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट्स को इक्वल बना दें या वाई स्क्वायर के कोएफिशिएंट्स को इक्वल बना दें। अगर हम एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट्स को इक्वल बनाएंगे तो इक्वेशन नंबर वन को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, टू आएगा, और इस तरह से ये मल्टीप्लाई होके फोर, ये एट हो जाएगा, और इस तरह ये भी टू से मल्टीप्लाई होगा तो एट बन जाएगा। एक तरीक़ाकार ये है। दूसरा तरीक़ाकार ये है कि आप वाई स्क्वायर के कोएफिशिएंट्स को इक्वल बना दें। तो उसके लिए क्या करना है, मैंने इक्वेशन नंबर टू को फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरह से, तो अब मैं करने लगा हूँ, ये वाला ज़्यादा इजी है। आ, मैं एक सेंटेंस लिख देता हूँ, multiply equation number two by four and add with equation one. Equation one हमारे पास है x square plus four y square is equal to four. अब हमने इक्वेशन नंबर टू को फोर से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद हमने इक्वेशन नंबर वन के साथ ऐड करना है। अब इक्वेशन नंबर टू को फोर से मल्टीप्लाई करने लगे। जब ये टू फोर से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, फोर टू ज़र एट, तो एट एक्स स्क्वायर। उसके बाद है माइनस साइन। अब ये वाई स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा फोर के साथ तो माइनस फोर वाई स्क्वायर हो जाएगा, और इस तरह ये फोर भी मल्टीप्लाई होगा तो फोर फोर ज़र सिक्सटीन। तो इक्वेशन नंबर टू को हमने क्या किया, फोर से मल्टीप्लाई किया और उसके बाद फोर से मल्टीप्लाई किया और मैंने यहाँ पर क्या लिखा कि इक्वेशन नंबर वन के साथ ऐड करो। अब हम ऐड करने लगे हैं। जब ऐड करेंगे तो यहाँ पर देखें ऊपर वाला प्लस फोर वाई स्क्वायर है और नीचे माइनस फोर वाई स्क्वायर है, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। यहाँ पर प्लस वन एक्स स्क्वायर है और नीचे प्लस एट एक्स स्क्वायर है, दोनों ऐड होंगे तो नाइन एक्स स्क्वायर बन जाएगा। इज इक्वल टू ये फोर है और ये सिक्सटीन है, दोनों ऐड होंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी। तो अब ये आ जाएगा x square is equal to twenty और नाइन यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा। तो अब हमने x का आंसर फाइंड करना है, तो दोनों साइड का स्क्वायर रूट लेंगे तो x का स्क्वायर स्क्वायर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ प्लस माइनस और ऊपर जो है वो ट्वेंटी है और नीचे ये आ जाता है नाइन, नाइन का स्क्वायर रूट आता है थ्री, यानी स्क्वायर रूट का हमने ऊपर फोर के ट्वेंटी के ऊपर अलग लगा दिया और नाइन के ऊपर अलग, तो नाइन का स्क्वायर रूट आता है थ्री। और एक और आसान चीज़ यहाँ पर बता देता हूँ कि जो ट्वेंटी है स्क्वायर रूट के अंदर, इसको हम लिख सकते हैं फाइव मल्टीप्लाई फोर। तो इसको आसान ये कर देते हैं कि फोर का स्क्वायर रूट निकल सकता है तो वो स्क्वायर रूट से आज़ाद हो जाएगा फोर, तो टू बन जाएगा और स्क्वायर रूट के अंदर रह जाएगा फाइव। सो एक्स का जो फाइनल आंसर बनेगा that is plus minus two under the root five over three, ये एक्स का आंसर आ गया है। अब हमने ये एक्स की वैल्यू हमने पुट करनी है किस में, इक्वेशन नंबर वन या टू में, मर्जी है जिसमें भी पुट करनी हो हम उसमें पुट कर सकते हैं। तो लेट से हम उसको इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हैं। इक्वेशन नंबर वन क्या है, x square plus four y square. मैं इधर साइड पे लिख देता हूँ x square plus four y square is equal to four. ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन है, इसमें हम ये एक्स की वैल्यू पुट करने लगे हैं। तो put value of x in equation number one. आपकी मर्जी, आप प्लस वाली वैल्यू पुट कर दें या माइनस, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेट से मैं प्लस वाली वैल्यू पुट कर देता हूँ। तो अब इक्वेशन नंबर वन में हम वैल्यू पुट करने लगे हैं एक्स की जगह, तो ये आएगा two under the root five over three, x का स्क्वायर है तो ये अंदर भी स्क्वायर आ जाएगा, plus four y square is equal to four. अब ये जो स्क्वायर है इसकी वजह से ये टू स्क्वायर इसके ऊपर अलग आएगा, इसके ऊपर अलग आएगा और इस थ्री के ऊपर स्क्वायर अलग आ जाएगा। तो नीचे आ जाएगा नाइन और टू का स्क्वायर आ जाएगा फोर, और जो स्क्वायर रूट फाइव के ऊपर जब स्क्वायर आ जाएगा तो स्क्वायर रूट कैंसिल होगा तो फाइव रह जाएगा, plus four y square is equal to four. अब ये मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आ जाता है twenty over nine plus four y square is equal to four. Now four y square is equal to four minus twenty over nine. अब एलसीएम आ जाएगा इनका नाइन, तो नाइन इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी, तो अब ये माइनस हो जाएगा, तो four y square is equal to ये आएगा सिक्सटीन ओवर नाइन। तो अब क्या होगा, ये फोर जो वाई स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है दूसरी साइड जाके डिवाइड हो जाएगा। So y square is equal to sixteen over nine, तो ये वाला फोर नीचे आ जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, नीचे आके डिवाइड हो गया है। अब यहाँ पर कटिंग कर लें, फोर वन ज़र फोर, फोर फोर ज़र सिक्सटीन, तो फोर ओवर नाइन। अब हमने स्क्वायर रूट लेना है, स्क्वायर रूट लेने के बाद ये स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा, तो y is equal to square root की वजह से प्लस माइनस फोर का स्क्वायर रूट टू और नाइन का स्क्वायर रूट थ्री, तो y का आंसर आ रहा है, दो आंसर्स आ रहे हैं, plus minus two over three. So solution set will be, पहले x की वैल्यू, x की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी, plus minus two square root five over three, और y की ये दो वैल्यूज आ रही हैं प्लस माइनस टू ओवर थ्री।